हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. I hope आप सब बढ़िया होंगे और एकदम अच्छे होंगे, क्योंकि आजकल मौसम चेंज हो रहा है, बीमार होने के बहुत चांसेस हैं, इसलिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। चलिए, आपका स्वागत है फिर से मेरे चैनल पे जिसका नाम है Vandy's Little World. और आप सोच रहे होंगे कि आज मैं इंट्रो देने क्यों आई हूँ। वैसे तो मैं किचन में जाती हूँ या तो फिर मैं कपड़े समेट रही होती हूँ या कोई और घर का काम। तो आज की वीडियो एक्चुअली एक craft वीडियो है। आपको पता है ना कितना शौक़ है मुझे craft बनाने का, तो आज की वीडियो craft वीडियो है और आज waste मटेरियल से ही ज़्यादातर हम एक दो तीन craft बनाएंगे। तो इसमें फ्रेंड्स हम यूज़ करने वाले हैं जो cardboard पैकेजिंग में आता है। एक्चुअली क्या था ना, इस cardboard को देख के ना मेरे को ऐसा लगा कि ये तो कितना सुंदर है, कितना नया है और इतनी अच्छी फिनिशिंग है, इससे कुछ ना कुछ तो बनाना बनता ही है। ऐसे कैसे इसको मतलब थ्रो कर दूँ, है ना।
कौन है ये लोग?
देखिए इन्हें पता ही नहीं है कौन है। चलिए हम फर्स्ट craft स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हम लेंगे एक cardboard और उसको सर्कल में काट देंगे। इसके साथ अब यूज़ होगा हमारा cardboard. अगर आपके पास ऐसा cardboard नहीं है, सिंपल वाला है, तो उसमें से भी अगर आप पेपर की एक लेयर छुड़ा दें तो ये वाला टेक्सचर आ जाता है अंदर से। अभी ग्लूगन की हेल्प से मैं इस वाले cardboard को दूसरे वो सर्कल से अटैच कर रही हूँ और साथ में आप देखिए इसको राउंड राउंड करते हुए जाना है और थोड़ा थोड़ा ग्लू लगाते हुए जाना है और स्टिक करते हुए जाना है, क्योंकि अगर आप इकट्ठा लगा देते हैं ना तो वो ग्लू सूख जाता है। इसमें थोड़ी सी एडजस्टमेंट भी होती है, तो आपको थोड़ा थोड़ा ही यूज़ करना है। और ये देखिए पूरा कंप्लीट हो गया है। इतनी ज़्यादा हाइट मुझे चाहिए नहीं थी तो इसलिए मैं इसको थोड़ा काट दूँगी, छोटा कर दूँगी। और ये ज़्यादा cardboard स्ट्रॉन्ग नहीं है, इसलिए इसको बड़े हैवी चीज़ों के लिए रखने के लिए यूज़ नहीं कर सकते हैं। और इस नीचे बेस में मैंने एक और cardboard लगा दिया है। अब ये जो एजेस हैं इनको मैं मास्किंग टेप से मास्क कर दूँगी, मतलब ढक दूँगी। और ये वाला कॉम्बिनेशन इतना अच्छा लग रहा था। और ये जो मास्किंग टेप है बहुत ही अच्छे से लगानी है, ऐसे कोई रिंकल्स वगैरह नहीं आने चाहिए, तो इसमें कुछ और करने की ज़रूरत पड़ेगी ही नहीं। और इसमें प्लेट वगैरह, पुरानी अगर प्लेट हो, ढक्कन हो तो वो रख सकते हैं आप। तो इस तरह ये रेडी हो गया है और मैं इसमें प्लांट रख रही हूँ और देखिए कितना अच्छा लग रहा है। ऑनलाइन 500 तक जूट के मिल जाते हैं, तो मैंने सोचा क्यों ना घर पे ही कुछ जुगाड़ किया जाए। और इसको अगर पानी देना है ना प्लांट को तो इसको ऑब्वियसली निकालना पड़ेगा, थोड़ा प्रिकॉशंस तो रखनी ही पड़ेंगी।
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप?
I know आप समझ चुके हैं। चलिए सेकंड craft की तरफ बढ़ते हैं और इसके लिए भी हम सेम cardboard यूज़ कर रहे हैं। इस वाले craft का आइडिया मुझे ऑनलाइन मिला था, तो वो किसी और चीज़ से बना था, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं इससे बना दूं, क्योंकि इसका टेक्सचर और उसका टेक्सचर सेम ही था। तो मैंने अलग-अलग शेप्स काट ली हैं, देख लीजिए आप।
आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी शेप काट सकते हैं। तो मैं देखिए इस तरह काट रही हूँ और इसमें एक ध्यान रखने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि ये जो लाइनिंग्स हैं, ये आप किस तरह से चाहते हो, स्टैंडिंग चाहते हैं, स्लीपिंग चाहते हैं। तो मेरे से थोड़ी सी गलतियाँ भी हो गई, पर चलिए आपके सामने मैं बिल्कुल वही ला रही हूँ जो मैं यूज़ करने वाली हूँ। और ये देखिए ये सारे पीसेस मैंने ले लिए हैं और मैं इनके एजेस को सिक्योर करूँगी या मास्क करूँगी मास्किंग टेप से। इस बार भी हम मास्किंग टेप को बहुत अच्छे से लगाएंगे, कोई रिंकल्स नहीं आने देंगे। और जब ये सब कुछ हो जाएगा आप एक चीज़ नोटिस करेंगे कि ये cardboard है ना, ये स्ट्रेट ही नहीं रहते हैं, ये थोड़ा-थोड़ा उठना शुरू हो चुके हैं। तो मैं सोच रही हूँ कि आगे इन पे काम करने से पहले थोड़ी देर इनके ऊपर कोई वेट रख देती हूँ ताकि ये स्ट्रेट हो जाएं। और आपको ये ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा भारी चीज़ नहीं रखनी है कि इनके रिंकल्स ही ख़राब हो जाएं, तो ऐसे कुछ हल्का फुल्का यूज़ करें। अब मैं जैसो अप्लाई कर रही हूँ इन पे। मैं देखना चाहती हूँ कि कहीं ये अगर मैं कलर करूँगी तो मुड़ तो नहीं जाएंगे, एक्सपैंड तो नहीं हो जाएंगे, इसलिए मैंने जैसो यूज़ किया है कुछ पीसेस पे, कुछ पे नहीं किया है। अब जैसो के बाद हम कलर करेंगे। और एक बात ध्यान रखनी है आपको कि जब भी आप cardboard पे कलरिंग करते हैं ना, तो आपको जो कलर है वो पानी वाला नहीं रखना है ज़्यादा। ट्राई करें कि कलर सूखा सूखा करें, इससे कलर भी बहुत अच्छा आता है और जो cardboard है वो भी मुड़ता नहीं है। पर फ्रेंड्स ऑब्वियसली पानी यूज़ होता ही है, कलर करते हैं, ऐसे थोड़े ना पूरा प्योर कलर यूज़ कर लेंगे तो कलर्स ही ख़त्म हो जाएंगे। और इस बार देखिए मैं कितने अलग-अलग कलर बना रही हूँ, शेड्स मतलब कलर्स की, और मुझे बहुत खुशी हो रही है। यही है कि जब कलर्स के साथ आप एक्सपेरिमेंट करते हैं ना तो आपको नए-नए कलर्स मिलते हैं। तो ये पहली बार ऐसे ऐसे कलर्स बने हैं मुझसे। तो फ्रेंड्स आप नोटिस तो कर ही रहे होंगे कि जैसे जैसे मेरा कलर हो रहा है उसके ऊपर मैं थोड़ा सा वेट भी रख रही हूँ। ज़्यादा भारी सामान नहीं रखना है, गीला है cardboard है, ये सीधा भी हो सकता है, तो थोड़ा थोड़ा वेट रख रही हूँ ताकि ये cardboard सीधे रहें। अब मैं क्ले का यूज़ कर रही हूँ जैसे दो कलर्स के बीच में थोड़ी बाउंड्री बनाने के लिए, और इसको वैसा ही टेक्सचर दे रही हूँ ऐसे लाइंस लाइंस वाला। तो आप सिंपली भी रख सकते हैं, ज़रूरी नहीं है अगर ऐसा टेक्सचर नहीं देना है, इसमें थोड़ा टाइम लग जाता है।
ये वाली बाउंड्री लगाने से ना आपके कलर्स हाईलाइट होके आएंगे, थोड़ा डिफरेंस बनेगा। तो इस तरह हमारे सारे जो बोर्ड्स हैं उन पे लग गया है क्ले और अब हम इन सभी को अरेंज करेंगे। तो मैंने अभी इस क्ले को और बाउंड्री को कलर नहीं किया है, पहले अरेंज कर लेते हैं, मे बी कुछ चली जाए, कट जाए। तो पूरा अरेंज करने के बाद अब मैं इस पर गोल्डन कलर कर रही हूँ। ब्लैक मैंने यूज़ कर लिया है, अदरवाइज़ मेरे को तो ब्लैक अच्छा लगता है बाउंड्रीज़ पे। और ये ऊपर मैंने एक और cardboard का पीस लगा दिया है और मेरे पास ये क्ले के पड़े हुए थे कुछ सूखे सूखे पीसेस, तो इस तरह लगा के ये आया इसका कंप्लीट लुक।
चलिए फ्रेंड्स, थर्ड craft की तरफ बढ़ते हैं। इसमें भी अगेन हम cardboard का एक पीस लेंगे सर्कल शेप में और इसके अंदर एक और सर्कल बनाएंगे और फिर वही शीट लेंगे। इसमें ये बाहर टेप्स लगी होती हैं, इनसे ये थोड़ा सा हार्ड हो जाता है तो मैं इनको छुड़ा रही हूँ। तो इस वाले cardboard के पीस को हम ऐसे सर्कल की शेप में लगा देंगे चारों तरफ। पर मुझे बाद में ख्याल आया कि वो स्टैंडिंग लाइंस में था तो मुझे ऐसे स्लीपिंग लाइन में चाहिए था, तो ये वाला cardboard ना इस तरह मुड़ ही नहीं रहा था, तो इसे अब मोड़ने के लिए थोड़ा सा जतन करना पड़ता है, पर उसके बाद हो जाता है। तो मैंने पहले इसको मोड़ ही दिया है, थोड़ा जगह से थोड़ा क्रैक हो गया क्योंकि मैंने बहुत ज़्यादा इसको मोड़ने की कोशिश की है। और अब मैं कैप बनाने की कोशिश कर रही हूँ और दूसरे वाले पीस से बन ही नहीं रही थी, इसलिए मैंने सिंपल एक पेपर पीस ले लिया है, ब्राउन पेपर, और इसको हम ऐसे, जो होती है ना बर्थडे कैप, उसकी तरह बना देंगे और इसके ऊपर ऐसे लगा देंगे छत की तरह। ये देखिए, छत बनाते हुए ख्याल आया कि इसमें दरवाज़ा तो है ही नहीं, तो इसलिए मैंने सर्कल शेप में एक दरवाज़ा बना दिया है, या खिड़की समझ लीजिए, और इसमें लगा दी है मास्किंग टेप। चलिए अब हम अपने छत का काम करते हैं। तो ये लग गई है कैप और मैं यही टेक्सचर चाहती हूँ, जो ये जो शीट्स हैं वही लगें। तो इसको मैंने थोड़ा-थोड़ा करके काटा है क्योंकि इसको राउंड में नहीं लगा सकते हैं डायरेक्टली, तो ऐसे छोटे-छोटे पीस करके छत बनाऊँगी। तो इन शीट्स को लगाने का अच्छा तरीका ये है कि आप जैसे घड़ी में बारह, तीन, छः, नौ होते ना, वैसे वैसे लगाते चलें, एक साइड से शुरू ना करें और फिर अच्छा सा इसका लुक आ जाएगा। और ये राउंड करके मैंने ब्राउन शीट ली है और इसको मैं ऊपर टॉप पे लगा रही हूँ छत के, ताकि जो शीट्स दिख रही है ना ये छुप जाएं। तो ये छुप गए हैं अच्छे से और अब हम पहुंच गए हैं टॉप पे छत की। तो इस पे हम लगाएंगे ये हैंडल और साथ में वो स्ट्राइप्स हैं जो राउंड राउंड की हैं, उनसे उसको ढक देंगे। देखिए बिल्कुल अच्छे से सिक्योर हो गया है। और अब चलते हैं छत के नीचे वाली साइड की तरफ। तो यहाँ बहुत ही ज़्यादा लंबा हो गया था तो मैंने इसको काट दिया है। अब इसकी एजेस को भी थोड़ा सा ढकने के लिए ब्राउन पेपर का ही यूज़ कर रही हूँ। और ये वाला लाइट सा ब्राउन है तो ऊपर वाला जो टॉप था वो भी इसी से ही किया है, तो ये नीचे भी अलग सा थोड़ा कॉन्ट्रास्ट बन जाता है। इसके बेस को कवर करने के लिए मैंने लगा दिए हैं ऐसे फ्लावर्स और पूरा मैं इसको अच्छे से कवर नहीं कर रही हूँ, जैसे पूरा ढकने की कोशिश नहीं कर रही हूँ, क्योंकि ये इसी कलर में हाउस बन रहा है तो ये अच्छा लग रहा है नीचे अगर गैप में दिख रहा है। और इसकी जो बाउंड्री है वो भी मैंने सील कर दी है और ये मेरे ख्याल से अब कंप्लीट हो गया है। पर ये जो दरवाज़ा है ना जिसमें हमने मास्किंग टेप लगाई है, ये वाइट वाइट कलर की है, तो इसको भी ढकने की ज़रूरत है। तो ये मैंने ले लिए हैं ब्राउन पेपर बैग के हैंडल है, तो दो हैंडल को ऐसे ट्विस्ट कर लिया है और एक रस्सी जैसी बन गई है तो इसको लगा दिया है। तो ये अच्छा लग रहा है अब देखने में।
अब चलिए छत की तरफ बढ़ते हैं। ये जो छत पे मैंने नीचे नीचे ब्राउन पेपर लगाया ना, इसको भी थोड़ा बाउंड्री को ढकने की ज़रूरत है क्योंकि यहाँ ये खुला खुला सा भी बीच में दिख रहा है। तो फाइनली देखिए बन के आ गया है। ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, हाँ आपके पास ग्लू गन होना ज़रूरी है इसके लिए। और बस तो देखिए बन चुका है और ये इसका कंप्लीट लुक है। और इसको आप ऐसे टेबल पे भी रख सकते हैं क्योंकि ये फ्लावर जो है ना टेबल पे रख के ही दिखेंगे। और इसको आप कहीं पे हैंग भी कर सकते हैं क्योंकि इसके ऊपर हमने हैंग करने का भी जुगाड़ किया हुआ है। तो ये देखिए इस तरह हम ब्राउन पेपर के कितने सारे यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने सब कुछ इकट्ठा रख दिया है और मैंने देखिए इसको हैंग किया हुआ है खिड़की की जो कर्टन रॉड होती है उसके साथ।
तो दोस्तों यही थी आज की वीडियो। आई होप आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी, क्राफ्ट्स अच्छे लगे होंगे और क्या बोलते हैं, अगर अच्छे लगे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। बस यही है। चलिए अब मिलूंगी अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और खुश रहिएगा। Bye bye.